साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे चैनल पर। तो जैसा कि हम आईसीएमआर जेआरएफ के क्वेश्चन पेपर को डिस्कस कर रहे थे, उसी के क्रम में हमने बायोटेक्नोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री, बायोलॉजिकल साइंस के जो पार्ट सी के क्वेश्चंस थे वो मैंने आपको डिस्कस कर दिए हैं कि जो क्वेश्चंस आपके डुएबल थे और आप सरलता के साथ कर सकते थे। बाकी जो एक फर्दर वीडियो होगा जिसमें हम सारे सेक्शंस के जो थोड़े कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चंस थे उनका सोल्यूशन हम लेकर आएंगे, लेकिन अभी हम केवल मोटा-मोटा आपको जो है आपको सेक्शन बी करा दिया और उसके अलावा हमने आपको बायोटेक्नोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री करा दिया है और बायोलॉजिकल साइंस करा दिया है। अब जो इस पर्टिकुलर वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं वो आपके आईसीएमआर जेआरएफ जो इस बार आपका एग्जाम कंडक्ट हुआ उसमें माइक्रोबायोलॉजी में कैसे क्वेश्चंस पूछे गए। हालांकि माइक्रोबायोलॉजी जो है वो मैं टारगेट नहीं करता हूँ, ठीक है, बट फिर भी कुछ क्वेश्चंस इसमें ऐसे थे कि जो आप नॉर्मल बायोलॉजी पढ़ के थोड़ा सा कॉमन चीजों को उपयोग करके आप उसको कर सकते थे, तो वो क्वेश्चंस के बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि कितने क्वेश्चंस ऐसे थे जो आप माइक्रोबायोलॉजी में कर सकते थे, राइट। इसके अलावा एक चीज मैं आपको और यहाँ पे कहना चाहूंगा कि जो आपका पर्टिकुलर जो हमारा फोकस था वो आपका बायोटेक्नोलॉजी, बायोलॉजिकल साइंस और बायोकेमिस्ट्री पे था, बट फिर भी हम यहाँ पे कोशिश करते हैं कि आपको माइक्रोबायोलॉजी के भी कुछ क्वेश्चन जो है वो मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेन कर सकूं, ठीक है। तो यहाँ पे स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कौन-कौन से क्वेश्चंस, कैसे-कैसे क्वेश्चंस यहाँ पे आपसे पूछे गए थे। तो एक क्वेश्चन जो कि आपका एंटीवायरल ड्रग के रिगार्डिंग आपसे पूछा गया है और मैं कहता हूं कि ये क्वेश्चन आपका डुएबल था। दो स्टेटमेंट्स आपको दिए गए हैं और कह रहा है कि क्या आपको इसमें स्टेटमेंट सही है या गलत है, बस केवल आपको इन सारी बातों को बताना है। तो जैसा कि पहला स्टेटमेंट है कि highly effective antiviral drug have been developed for all viral disease. अब इस स्टेटमेंट को जब आप पढ़ेंगे तो ये कह रहे हैं कि आपका जो एंटीवायरल ड्रग, जो इफेक्टिव एंटीवायरल ड्रग आप बनाते हैं वो सभी वायरल डिजीज के खिलाफ एप्लीकेबल होता है। तो ये तो भाई आपकी बात गलत हो गई, क्योंकि जो हमने आपको डिजीज एंड डिसऑर्डर जो हमने लास्ट में पढ़ाया था, जिसमें हमने बैक्टीरियल डिजीज, वायरल डिजीज वगैरह पढ़ा था, तो हमने आपको बताया था कि सबके लिए वैक्सीन अलग है। अगर पर्टिकुलर सारे वायरल डिजीज के लिए अगर एंटीवायरल ड्रग एप्लीकेबल होंगे तो आपको जो कोविड के समय जो इतनी आपको महामारी देखने को मिली, इतनी प्रॉब्लम देखने को मिली कोविड नाइनटीन के समय, वो आपको नहीं देखने को मिलती। तो यानी कि ये स्टेटमेंट आपका फॉल्स हो जाएगा। दूसरा स्टेटमेंट जो यहाँ पे आपको दिया गया है वो कह रहे हैं कि जो ड्रग टारगेट्स होते हैं वो आपके वेरी स्पेसिफिक होते हैं, targets are very specific for viruses, therefore only few antiviral drug have been developed against one virus and active against another virus. अब ये आपका बहुत बेहतरीन स्टेटमेंट है कि जो आपका ड्रग टारगेट होते हैं, किसी ड्रग को आप वायरस के लिए टारगेट करते हैं, वो आपका बहुत ही स्पेसिफिक होता है। ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी वजह से क्या होता है कि जो आपके ड्रग्स होते हैं, एंटीवायरल ड्रग जो है वो किसी एक पर्टिकुलर वायरस के लिए आप बना सकते हैं जो एक्टिव नहीं होते हैं या बहुत लेस अमाउंट में हिट कर गया तो ठीक है, नहीं तो टेक्निकली जो होते हैं वो आपके किसी एक पर्टिकुलर वायरस के लिए ही आपके एक्टिव होते हैं। तो ये चूंकि यहाँ पे उन्होंने स्पेसिफिक वर्ड का इस्तेमाल किया है तो इस वजह से मैं इसको ट्रू मानूंगा। तो इसका जो राइट आंसर बनेगा वो आपका स्टेटमेंट जो है वो आपका फॉल्स है और दूसरा स्टेटमेंट जो है वो आपका ट्रू है। तो यानी कि फोर्थ स्टेटमेंट जो होगा वो आपका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो आपके पैरासाइट्स वगैरह पे पूछा गया है और एक चीज जो कि मैंने आपको पहले ही बताया था और ये मेरा हमेशा से रहता है, चाहे आप C S I R, D B T, I C M R किसी की भी आप प्रिपरेशन करते हैं तो मैं आपको हमेशा बोलता हूं कि आप जूलॉजी बैकग्राउंड से हैं तब तो आपका तो कुछ कहना ही नहीं है, बट अगर आप किसी और बैकग्राउंड से हैं तो एटलीस्ट फाइलम में जो आपको पढ़ के जाना है, जो कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था, सिलेंट्रेटा आपको पढ़ना है, इकाइनोडर्मेटा पढ़ना है और खास तौर से आपको आर्थ्रोपोडा पढ़ना है और इसके अलावा आपको इंसेक्ट्स पढ़ना है। और यहाँ पर तो इस पर्टिकुलर माइक्रोबायोलॉजी के अगर आप पेपर को देखेंगे तो इन्होंने तो हाथ धो के पीछे पड़ गए हैं आपके आर्थ्रोपोडा या इंसेक्टा से बहुत सारे क्वेश्चन जो है वो इन्होंने फ्रेम किए हैं, ठीक है। तो इसी वजह से कहा जाता है कि जो चीजें आपको बताई जाती हैं, समझाई जाती हैं, अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग बोली जाती हैं, उनको भी आप फॉलो करिए, तभी आप जो है वो एक बेटर रिजल्ट की तरफ आगे बढ़ सकते हैं। तो यहाँ तक कहानी आपको समझ में आ गई। इसके बाद जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूछा गया है कि one of the following is a temporary parasite. किसको हम टेम्परेरी पैरासाइट की कैटेगरी में रख सकते हैं? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो आपका मॉस्किटो होता है, ठीक है। ये आपके परमानेंट पैरासाइट नहीं होते। जब हमने आपको सिकल सेल एनीमिया या हमने मलेरिया का जो आपको लेक्चर पढ़ाया था, वहां पे हमने जिक्र भी किया था कि मलेरिया को आप एज अ पैरासाइट कंसीडर नहीं करते हैं कि आप उसको एंडो पैरासाइट कंसीडर कर लीजिए या आप उसको एक्टो पैरासाइट कंसीडर कर लीजिए। तो बस ये कुछ समय के लिए आता है कि जो आपके पर्टिकुलर, अ, ब्लड को फीड करता है और निकल जाता है, तो पर्टिकुलरली इसको हम पैरासाइट के चीजों में रखते भी नहीं है। बट अगर आप कंपैरिजन भी करना चाहें तो आप केवल इसको टेम्परेरी पैरासाइट बोल सकते हैं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो आपका पैरासाइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपसे पूछा गया है कि what is the best feed source for the mosquito larva, यानी कि जो मॉस्किटो का लार्वा होता है वो क्या खाएगा, तो उसका लिए जो आपका फेवरेट फूड होता है वो आपके माइक्रोब्स होते हैं। तो इसका क्वेश्चन का आंसर अगर आपने कभी, अ, बहुत डिटेल में कभी आपने, अ, मलेरिया, फाइलेरिया वगैरह आपने पढ़ा होगा तो आप बेटर आंसर कर सकते हैं। या इसके अलावा अगर आपने कहीं डिजर्टेशन किया होगा मलेरिया या जहाँ पे फाइलेरिया वगैरह पे काम होता है तो आपने इन चीजों को समझा होगा। बट फिर भी ये कहूंगा कि मतलब थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन मैं कहूंगा, हालांकि था तो नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन, बट फिर भी इतना आसान नहीं होता है कि ऐसे टू the point वाले क्वेश्चन को। तो अगर आपने किया तो बहुत अच्छी बात है, नहीं किया तो कोई बात नहीं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि which of the following disease is caused by the sand fly. तो यानी कि यह भी मैंने आपको बताया था कि जो आपका काला जार होता है लीशमानिया से जो आपका होता है, इसके अलावा आपका जो इसका वेक्टर होता है वो आपका साइड सैंड फ्लाई होता है। बाकी जो हमने लेक्चर्स लिए थे उसमें हमने येलो फीवर का भी जिक्र किया था, जीका वायरस का भी जिक्र किया था और आपको बबेसियासिस भी बताया था, जिससे हमने क्या बताया था आपको, अगर मैं रिकॉल कराना चाहूं, अगर हमारे नए बच्चे जुड़े हैं तो इसको अपनी कॉपी में नोट डाउन करेंगे। बबेसियासिस से क्या होता है, हमारा रेड वाटर फीवर होता है, black water fever, red water fever, ये सारी चीजें हमने कराई थी। तो आप देख सकते हैं पर्टिकुलर जो बबेया, बबेसी, बबेसियासिस जो डिजीज है या बेबियोसिस जो आपका पर्टिकुलर ये है, ये अभी भी इनके दिमाग में है, तो हो सकता है कि आपसे नेक्स्ट एग्जाम में क्वेश्चन बन जाए। इसके बाद ये क्वेश्चन जो कि मैंने आपको डीएनए आरएनए प्रोटीन यानी कि डीबीटी की जब हमने क्लासेस लिया था वहां पे हमने जो बायोटेक्नोलॉजी आपको पढ़ाया है वहां से सीधा क्वेश्चन पूछा गया है कि which of the following chemical reagent would be most suitable to isolate DNA RNA या protein together from the sample बफर सॉल्यूशन, तो हम यहाँ पे ट्राइजॉल का यूज करते हैं, राइबोजॉल, ट्राइजॉल, ये भी मैंने आपको वहां पे बता के रखा है, पूरा एक आपको सेपरेट लेक्चर मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपको incorrect statement, sorry correct statement आपको पहचानना है और यहाँ पे इंसेक्ट्स के बारे में दिया है, जो कि मैं आपको बोल रहा था कि हमेशा जो है वो इंसेक्ट्स आर्थ्रोपोडा में बहुत इंपॉर्टेंट है और चूंकि यहाँ पे उन्होंने क्वेश्चन भी बहुत बेहतरीन डिजाइन किया है, इन्होंने जो यहाँ पे पूछा है कि इंसेक्ट्स में इम्यूनिटी के बारे में पूछा है। तो पहला क्वेश्चन अराइज होता है कि क्या इंसेक्ट्स में इम्यून सिस्टम होता है? बिल्कुल होता है, लेकिन वहां पे एडाप्टिव इम्यून सिस्टम नहीं होता है। उनके पास केवल जो छोटे-मोटे सेल्स होते हैं जिसके मदद से वो केवल अपने आप को थोड़ा बहुत फाइट कर सकते हैं। तो इसीलिए हम ये कह सकते हैं कि इंसेक्ट्स के पास क्या होता है, इन्नेट इम्यूनिटी होती है, लेकिन उनके पास एडाप्टिव इम्यूनिटी नहीं होती है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो आपका फर्स्ट ऑप्शन होगा। बहुत बढ़िया क्वेश्चन मैं कहूंगा, हालांकि इसको आप इम्यूनोलॉजी से भी कोरिलेट कर सकते हैं और अगर आप आर्थ्रोपोडा या इंसेक्ट्स को डिटेल में पढ़ते हैं तो आप वहां से भी इनको कोरिलेट कर सकते हैं। Next question, which of the following is a component of the circulatory system in the insect? तो जो आपका सर्कुलेटरी सिस्टम ऑफ आर्थ्रोपोडा या इंसेक्ट्स की हम बात करते हैं तो वहां पे हीमोलिम्फ होता है, जो कि एक डिसॉल्व तरीके से फॉर्म में रहता है उनके बॉडी में। बहुत सारे इंपॉर्टेंट इवेंट्स कह लीजिए या बहुत सारे इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं वो आपके हीमोलिम्फ के माध्यम से होता है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी के आसपास का एक और क्वेश्चन पूछा गया कि which of the following is responsible for cellular immunity in the insect. अब देख लीजिए यहीं पर घुमाया है, अगर आप इस पेपर को सॉल्व कर रहे होते तो आपको इतना पता चल जाता कि अगर इस क्वेश्चन में पूछा है कि रेस्पॉन्सिबल होता है cellular immunity in the insect, तो यानी कि इंसेक्ट में इम्यूनिटी तो होती है, समझ रहे हैं। अब सेलुलर इम्यूनिटी जो होती है यानी कि सेल्स लेवल पे अगर मैं बात करूं, न्यूट्रोफिल्स हो गया, बेसोफिल्स हो गया, इस्नोफिल्स हो गया, ये किसके पार्ट थे? ये आपके इन्नेट इम्यूनिटी के पार्ट थे। तो यही कहते हैं कि अगर आप यहाँ पे दिमाग भी लगाएंगे तो भी आपको इस क्वेश्चन का आंसर जो है वो आपको मिल जाएगा कि इंसेक्ट्स में क्या होता है, आपकी इन्नेट इम्यूनिटी होती है लेकिन एडाप्टिव इम्यूनिटी नहीं होती है, राइट। तो ये आपकी कहानी हो गई, आपने इससे आंसर निकाल लिया। बाकी यहाँ पे क्या है, कह रहा है कि cellular immunity in the insect के लिए कौन सी रिस्पॉन्सिबल है, तो इनका पर्टिकुलर जो हीमोलिम्फ फ्लूइड होता है वो आपके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, जिसको आप हीमोसाइट भी कह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि किस टाइप का माउथ पार्ट प्रेजेंट होता है हाउस फ्लाई, ये भी आपका इंसेक्ट का क्वेश्चन है, तो ये मैंने यहाँ पे लगा दिया है, फर्दर एग्जाम में आप याद रख सकते हैं। Type of the mouth part in the insects में कैसा होता है, तो इंसेक्ट का जो माउथ पार्ट होता है वन लैब्रम होता है, वन लेबियम होता है, मतलब अपर लिप लोअर लिप, ठीक है, हाइपोफैरिंक्स होता है, दो मैंडिबल होता है, दो मैक्सिलाई होती है, और बहुत तरीके का मॉडिफिकेशन आपको देखने को मिलता है। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो आपको याद रखना है, पियर्सिंग एंड सकिंग जो होता है वो आपका मॉस्किटो और बेडबग में होता है। Piercing is by proboscis made by modification of the labium का मॉडिफिकेशन होता है। बाइटिंग एंड च्यूइंग जो होता है ये आपका ग्रास होपर कॉकरोच का होता है, ये कि आपने एनसीईआरटी में भी पढ़ा होगा, ठीक है। कॉकरोच बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आपने एनसीईआरटी इलेवन ट्वेल्थ की पढ़ी होगी तो वहां पे आपको मिल जाएगा। तो कॉकरोच का जो होता है वो आपका बाइटिंग एंड च्यूइंग होता है, क्रिकेट्स का भी होता है।
च्यूइंग एंड लैपिंग ये इंपॉर्टेंट है, ये आपका हनी बीइंग का होता है। लैप मींस टू ड्रिंक करने के लिए होता है बाय स्कोपिंग विद टंग की मदद से, and lapper is the organism who laps the liquid. तो यानी कि ऑब्वियस सी बात है, जब आप हनी बी की बात करते हैं तो वहां पे च्यूइंग एंड लैपिंग टाइप का होता है। स्पंजिंग जो होता है ये आपका हाउस फ्लाई, यानी कि इसका जो कॉमन नेम होता है वो मेरा मस्का डोमेस्टिका होता है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसमें मैंडिबल नहीं होता है, feeds on sugar by dissolving it in saliva and sucking in liquefied food. Spinning type का जो होता है वो आपका बटरफ्लाई एंड मोथ्स में होता है, hence the proboscis is found by the modification of maxilla. तो कम से कम ये माउथ पार्ट जैसा कि आपको पता है कि इस पर्टिकुलर एग्जाम में आ चुका है, तो आगे के लिए भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो जो मुझे लगता है कि आपको एटलीस्ट याद रखना चाहिए, सबसे इंपॉर्टेंट तो मैं कहूंगा पियर्सिंग एंड सकिंग आपको मॉस्किटो को याद रखना है, बाइटिंग एंड च्यूइंग जो है वो आपको कॉकरोच को याद रखना है, स्पंजिंग जो है वो आपका हाउस फ्लाई हो गया है जो कि आ ही चुका है, और च्यूइंग एंड लैपिंग जो है वो आपका हनी भी है। तो यहाँ पे आप देख लो हाउस फ्लाई का पूछा है तो स्पंजिंग टाइप का जो है वो आपका हो जाएगा, तो यानी कि स्पंजिंग एंड लैपिंग आप बोल सकते हैं जो कि आपका हाउस फ्लाई का हो गया, ठीक है। पियर्सिंग एंड सकिंग जो है वो याद रखिएगा मॉस्किटो का होता है। बाइटिंग एंड च्यूइंग जो कि मैंने आपको यहाँ पे दिखा दिया है, बाइटिंग एंड च्यूइंग जो है वो आपका कॉकरोच का है, इसको भी आप नेक्स्ट एग्जाम में याद रखेंगे। फिर आपका लीशमानियासिस से क्वेश्चन था जो कि इनके सिलेबस में भी दिया गया था कि which of these is not the three clinical form of the leishmaniasis नहीं होता है। तो अगर आपने थोड़ा सा भी लीशमानियासिस पढ़ा होगा तो आपका विसरल लीशमानियासिस होता है, क्यूटेनियस होता है, म्यूकोक्यूटेनियस होता है, लेकिन ऑक्यूलर लीशमानियासिस नहीं डिस्कवर है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो आपका थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। तो यहां तक कहानी आपको समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन एक और आपसे पूछा गया है कि which of the following is not a virus transmitted by the mosquito, यानी कि कौन सा ऐसा वायरस है जो मॉस्किटो से नहीं ट्रांसमिट होता है। बाकी इसके लिए आपको मैंने बताया भी था कि एक टर्म इस्तेमाल करते हैं जिसको हम एर्बो वायरस बोलते हैं, ऐसे वायरल डिजीज या ऐसे वायरस जो आर्थ्रोपोडा बोर्न वायरस बोलते हैं, यानी कि जिनको आर्थ्रोपोडा ट्रांसफर करते हैं। याद आया? अब ये नहीं कह सकते हो कि ये मैंने आपको नहीं पढ़ाया, तो ये जब आप पर्टिकुलर हमारे साथ आपने डिजीज बायोलॉजी मैंने आपको पढ़ाया था तो वहां पे हमने चर्चा किया था, जिसमें आपका डेंगू फीवर जो होता है वो मॉस्किटो से ट्रांसफर होता है। आपने अभी रिसेंट में ही बहुत सारे आसपास के लोगों को आप बीमार होते हुए देखते हैं डेंगू के द्वारा। येलो फीवर भी आपकी इसी कैटेगरी में आता है, जापानीज इंसेफ्लाइटिस भी आपकी इसी कैटेगरी में आता है, लेकिन जापानीज रिवर फीवर ऐसा कुछ नहीं है, तो इसका जो राइट आंसर बनेगा वो आपका फर्स्ट ऑप्शन बन जाएगा। राइट, यहां तक आपको समझ में आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन एक और आपका मलेरिया से पूछा गया है जो कि बहुत बेहतरीन डिजाइन किया गया है, ठीक है। तो थोड़ा सा इसके लिए आपको आ, क्या बोलते हैं कि प्रायर नॉलेज होना आवश्यक था, बट फिर भी अगर आप डिसेंट बायोलॉजी पढ़ के जाते हैं तो भी आप इस क्वेश्चन को अपने कॉमन सेंस से कर सकते हैं कि susceptibility to the malaria is determined by not only polymorphism of the hemoglobin but also the immune response. This is reflected by the polymorphism. तो चूंकि कह रहे हैं कि आप मलेरिया से जो भी आप लड़ाई लड़ते हैं या मलेरिया में जो भी आपका चीजें एक्टिवेट होती हैं उसमें हीमोग्लोबिन का ही रोल नहीं है, किसी और इम्यून सिस्टम का भी रोल है। अब आपको करेक्ट ऑप्शन में पहचानना है कि किसका पॉलीमॉर्फिज्म आपको देखने को मिलेगा। तो अगर मैं इसमें बात करता हूं तो अगर आप इम्यूनोलॉजी अगर आपने पढ़ा होगा तो इम्यूनोलॉजी में केवल एक ही ऑप्शन यहाँ पे रखा है, क्योंकि एडेनिन तो कोई इम्यूनोलॉजिकल मटेरियल है नहीं, ग्वानिन तो ये सब तो आपके न्यूक्लिक एसिड के बेस हो गए, लेकिन साइटोकाइन ही तो था कि जो आपने पढ़ा होगा, इंटरल्यूकिन ही तो आप पढ़ते हैं, I L one पढ़ते हैं, I L four पढ़ते हैं, I L seventeen पढ़ते हैं, या प्रो इन्फ्लामेटरी हो गए, एंटी इन्फ्लामेटरी में आप I L ten पढ़ते हैं, ठीक है। तो यानी कि साइटोकाइन्स ही तो थे जो यहाँ पे अगर आपको इम्यून से कुछ लेना देना दिख रहा है तो इसका जो राइट आंसर बनेगा वो आपका साइटोकाइन्स के जीन हो जाएंगे। तो इस तरीके से आप इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को कर सकते थे। एक और क्वेश्चन जो कि आपका इंसेक्ट का पूछा गया है, इसको भी मैंने जब आपको मलेरिया पढ़ाया है तो मैंने वहां पे आपको बोला भी था कि जो भी आपकी डिजीज होती है वो आपके फीमेल मॉस्किटो के काटने से होती है, ठीक है, वही आपके ब्लड को सक करती है। तो पहला स्टेटमेंट उन्होंने बोला है कि both adult male and female feed on the blood, तो ये आपका फॉल्स हो जाएगा, मेल बेचारा कुछ नहीं करता है, तो ये आपका फॉल्स स्टेटमेंट हो जाएगा। Both male adult and female feed on the nectar sugar, ये बात बिल्कुल सही है। अगर मैं बात करता हूं कि मेल ब्लड को नहीं ले रहा है तो वो क्या खाता पीता है, तो वो नेक्टर यानी कि जो फ्लावर्स के नेक्टर्स होते हैं, शुगर होते हैं, उनको खाता है, और फीमेल तो ऑब्वियस सी बात है वो तो दोनों ही खा लेगी, तो यानी कि वो तो फायदे में है, ठीक है। तो वो ट्रू फॉल्स ये दोनों हो जाएगा, तो यानी कि स्टेटमेंट वन जो है वो आपका इनकरेक्ट है और सेकंड जो है वो आपका करेक्ट है, ठीक है। अब इसी तरीके से इसी क्वेश्चन को दूसरे तरीके से रिफ्रेम करके आपसे पूछ दिया है कि दो स्टेटमेंट आपको दिए गए हैं। पहला स्टेटमेंट है कि male mosquito take blood but can not transmit disease. अब यहाँ पे कह रहे हैं कि मेल मॉस्किटो जो है वो ब्लड को लेता है लेकिन वो डिजीज को ट्रांसमिट नहीं करता है, तो ये बात आपका गलत है। मैंने यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व किया तो हमने क्या बोला कि वो ब्लड को फीड नहीं करता है। Male mosquito can not take blood hence do not transmit disease, ये बात आपकी सही हो सकती है कि ना वो ब्लड को लेता है ना वो ट्रांसमिट करता है। तो ये दोनों ही स्टेटमेंट में क्या हो जाएगा कि पहला आपका फॉल्स हो जाएगा और दूसरा स्टेटमेंट जो होगा वो आपका ट्रू होगा। तो बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन मैं कहूंगा, दोनों ही आसपास से और दोनों ही क्वेश्चन जो है वो मेरे पढ़ाए हुए हैं। अगर आप जाएंगे मलेरिया का लेक्चर जब आप देखेंगे, ठीक है, मैंने मलेरिया और फाइलेरिया ये दो आपके मॉस्किटो डिजीज को बहुत डिटेल में कवर किया और मलेरिया को तो बहुत अच्छे से कवर किया था, और वहां पे मैंने आपको ये सारे पॉइंट्स आपको बताए थे कि जो आपकी डिजीज कॉज होती है वो आपके फीमेल मॉस्किटो कॉज करती है, मेल मॉस्किटो आपका डिजीज कॉज नहीं करता है। तो बस अगर आप केवल वही लाइन अगर आप याद रखते तो भी आप इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। तो तीन चार क्वेश्चंस मैंने आपको बता दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन एक और है जो कि आपसे पूछा गया है कि which viruses undergo genetic drift and genetic shift. ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इसका लेना देना जब है, अगर मैंने बोला था ना कि आप भैया पुराने पीवाईक्यू जरूर सॉल्व करिएगा, और उसी में ही आपका एक एग्जाम होता है जिसको मैं डीबीटी बिट पी बोलता हूँ, जिसमें डीबीटी जेआरएफ जो है दोनों ही कंडक्ट कराते हैं। तो जेआरएफ के जो क्वेश्चंस होते हैं वो बिट पी से बहुत, अ, मिलते जुलते हैं, जो मैं आपको अक्सर दिखाता हूँ। तो ये क्वेश्चन जो है ये आपके डीबीटी बिट पी 2023 में भी आ चुका है और 2024 में भी आ चुका है, और इसका डिस्कशन भी हमने यहाँ पे किया है जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगर मैं 2024 के क्वेश्चन पेपर के डिस्कशन के वीडियो में जाओगे तो ड्रिफ्ट और शिफ्ट मैंने दोनों ही एक्सप्लेन किए हैं, और यहाँ पे जो उन्होंने क्वेश्चन भी पूछा था उन्होंने इन्फ्लुएंजा वायरस का भी नाम दिया था। तो वही कहते हैं कि अगर दिमाग लगा के काम करेंगे तो आप अपने आंसर तक पहुंच सकते हैं, ठीक है।
इसीलिए कहा जाता है कि आप तो बहुत बड़े एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी विद्वान हो जाइए कि आपको सारी चीजें पता हो, और या फिर आप सामने वाले के ऊपर नजर रखिए कि वो कहां-कहां से क्वेश्चन फ्रेम करता है। मैंने क्या बोला है, बायोलॉजी कहीं नहीं बदलेगी, क्वेश्चंस कहीं आसमान से नहीं लाया जाएगा। अगर आप अपने पीवाईक्यूज को लास्ट फाइव सिक्स ईयर में जो भी आपके जेआरएफ के एग्जाम होते हैं, मोस्टली तो आपका आईसीएमआर, डीबीटी, सीएसआईआर होगा, बट अपार्ट फ्रॉम that जैसे मैंने आपको बोला एमएससी एंट्रेंस हो गया, डीबीटी, बिटपी हो गया, अगर आप इनके क्वेश्चंस को भी सॉल्व करते हैं तो भी आप बहुत फायदे में रहेंगे। और यहाँ पे हमारे चैनल के माध्यम से ये पर्टिकुलर टॉपिक भी मैंने आपको पढ़ाया हुआ है, तो इसका जो राइट आंसर आपका सीधा-सीधा बनेगा वो आपका इन्फ्लुएंजा बनेगा। आप बताइए कि ये क्वेश्चन हार्ड था या इजी था? ठीक है, ये क्वेश्चन थोड़ा सा आपका कह सकते हैं इंफॉर्मेटिव बेस्ड क्वेश्चन था कि what define best for ACL two in the vector biology research study. तो यहाँ पर जो होगा ये आपका आर्थ्रोपोड कंटामिनेटेड लेवल हो जाएगा। बाकी अगर मैं वेक्टर की बात करता हूं तो वेक्टर आपके इंसेक्ट्स होते हैं, तो थोड़ा सा आपको रिलेट भी कर सकते थे कि इंसेक्ट आर्थ्रोपोडा फैमिली में आते हैं, तो अगर आप इसमें रिस्क भी लेना चाहते थे तो आप आर्थ्रोपोडा कंटामिनेटेड लेवल टू पे जा सकते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो आपसे पूछ रहा है कि for studying insect spermatogenesis process which target organ need to be focused. Obvious सी बात है, अगर आपको इंसेक्ट का स्पर्मेटोजेनेसिस देखना है तो आपको मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन उठाना होगा, बाकी फीमेल तो आप लोगे नहीं, थॉरेक्स लोगे नहीं। मैल्पीगियन ट्यूब्यूल जो होता है ये आपके किसके लिए होता है? अगर मैं इंसेक्ट्स की बात करता हूँ या आपने कॉकरोच पढ़ा होगा तो ये किसके लिए होता है? ये आपके एक्सक्रीशन के लिए होता है। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा नेक्स्ट एग्जाम के लिए। तो आपको मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम उठाना है। ठीक है, फिर अगर मैं फर्दर बात करता हूं मैचिंग, जैसे मैंने बोला कि इन पर तो आपको टूट पड़ना है। ठीक है, अब मैचिंग के भी क्वेश्चंस अगर आप यहाँ पे देखते हैं तो भी आपका बहुत आसानी से बन जाएगा। अब अगर मैं इसमें देखना चाहूं कि कौन सा ऐसा है कि जिसको मैं मैच करा दूं, तो आपको पोलियो वायरस मैंने पढ़ाया था। पोलियो में क्या होता है, आपकी पैरालिसिस हो जाती है, तो आप डी का सेकंड देख सकते हैं। ठीक है, और इन्फ्लुएंजा वायरस में आपको पता ही सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन होता है, आपका जो रेस्पिरेटरी इलनेस आती है, कोरोना भी उसी के आसपास का ही था। तो ए का फोर लगा दीजिए जो कि एक ही ऑप्शन में है, तो आपका आंसर सॉल्व हो जाएगा। और डी का सेकंड आपको यहाँ देखने को मिल रहा है। बी का थर्ड रोटा वायरस जो होगा वो आपका डायरियल डिजीज करेगा, और मिजल्स में आपके रैसेस आ जाएंगे। तो ये सारी चीजें मैंने आपको पढ़ा के रखी हैं, सीधा मैचिंग में क्वेश्चन था। नेक्स्ट एक और मैचिंग का क्वेश्चन जो कि आपको मैंने पहले ही बताया है, एचआईवी, जो कि हमने कई बार चर्चा किया है। इम्यूनोलॉजी के लिस्ट में जाओगे, ये आपका जो वायरस होता है ये आपका रिट्रो वायरस होता है, जिसके पास रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम होता है, तो हम इसको क्या बोलेंगे, रिट्रोविरिडी फैमिली में आता है। तो एचआईवी को रिट्रोविरिडी से मिला दो, बी का फोर, और देख लो भैया एक ही ऑप्शन में रखा है, ज्यादा आपको परेशान नहीं होना है। बाकी रोटा वायरस जो होता है वो आपका पिक्नोविरिडी में आता है, इन्फ्लुएंजा जो है वो आपका ऑर्थोमिक्सोविरिडी में आता है। ये याद रखिएगा, इन्फ्लुएंजा बहुत इंपॉर्टेंट है, फर्दर एग्जाम के लिए याद रखना। और पोलियो वाला जो होता है वो आपका सॉरी पोलियो आपका बी का फोर होगा, ये तो मैंने सही बताया, ए का थर्ड, सॉरी रियोविरिडी में आपका रोटा वायरस आएगा। तो खैर मुझे ज्यादा दुनियादारी से लेना देना नहीं है, बस मुझे इतना पता है कि मुझे एचआईवी पता था तो मैं ये क्वेश्चन सॉल्व कर लिया। फर्दर के लिए मैं इन्फ्लुएंजा को याद रखूंगा जो कि आपका इंपॉर्टेंट है कि आर्थोमिक्सोविरिडी में आता है, ठीक है। तो ये दो क्वेश्चंस आपके आसानी के साथ बन गए। फर्दर एक और क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि which insects of the following serve as a best model for genetic study. कौन सा ऐसा इंसेक्ट है जिसको आप जेनेटिक स्टडी में बहुत बेहतरीन पढ़ते हैं? तो आपने ड्रोसोफिला पढ़ा होगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, डेवलपमेंटल बायोलॉजी आप पढ़ते हैं, ठीक है, तो वहां से आपको रिलेट कर सकते थे। एक और क्वेश्चन आपसे पूछा गया है जो कि आपका एचआईवी से है कि एक unique step in the replication cycle of HIV after nuclear entry of the DNA is integration of the linear DNA to form provirus and transcription of the provirus. Obvious सी बात है, जब आप इसको पढ़ते हैं तो होस्ट के जीनोम से उसको इंटीग्रेट करना होता है, तो ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है, यानी कि ये आपका ट्रू है। Ordinary and efficient integration is mediated by the viral के इंटीग्रेस प्रोटीन होते हैं जो इसमें हेल्प करते हैं, तो ये आपका बिल्कुल सही है। तो यानी कि दोनों ही स्टेटमेंट जो होंगे वो मेरे ट्रू हो जाएंगे। तो यहाँ तक मैंने आपको डिस्कस कर लिया, चूंकि माइक्रोबायोलॉजी हम बहुत डिटेल में कवर नहीं करते हैं, वो हमारा उतना पार्ट नहीं है, बट फिर भी जो मैंने आपको एक हाइपोथेटिकली या जो मैंने आपको एक एज्यूम करके बताया था कि भैया ऐसे ऐसे टॉपिक्स को पढ़ के जाइएगा, या अगर आपने मेरे को फॉलो किया होगा तो भी आराम से आपके बीस बीस क्वेश्चन जो है जो कि मैंने यहाँ पे डिस्कस कर लिए हैं कि आराम से आपके बन जाते हैं, ठीक है। तो मुझे लगता है कि यहाँ तक हमने लगभग चीजों को डिस्कस कर लिया है। चूंकि माइक्रोबायोलॉजी हम बहुत डिटेल में नहीं पढ़ाते हैं या उसको वो मेरा कोर पार्ट नहीं है, ठीक है, तो इसके रिगार्डिंग और भी जो रिमेनिंग क्वेश्चंस है वो फिर हम देखेंगे समय आने पर, ठीक है। बट इतने क्वेश्चंस ऐसे थे कि जो मैं टारगेट भी नहीं करता हूं तो भी आप मेरे अगर बताए हुए मार्ग पे चलते या मेरे कंटेंट्स को फॉलो करते तो भी आप बेटर परफॉर्मेंस कर सकते हैं। बाकी अगर आप नए हैं इस चैनल पे तो इतना जरूर याद रखना, इंसेक्ट में इंसेक्ट फाइलम जो है वो आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसे मैं नहीं चिल्लाता हूं। आर्थ्रोपोडा जरूर पढ़िएगा, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो मुझे लगता है कि यहाँ तक हमने काफी चीजें कवर कर ली है। आशा है कि ये वीडियो भी आपको अच्छा लगा होगा। काफी डिमांड आ रही थी इस पर्टिकुलर माइक्रोबायोलॉजी के डिस्कशन को लेके, तो इसको भी हमने यहाँ पे कवर कर लिया है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you very.